Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज में आगे बढ़ते हैं। आज के सेशन में हम 28 दिसंबर के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में समझेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको daily current affair की पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। ओके, आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस द्वारा भारत न्याय यात्रा कहां से कहां तक आयोजित की जाएगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। कांग्रेस देखिए भारत न्याय यात्रा निकाल रही है, जैसे पहले भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई थी, अब ये जो भारत न्याय यात्रा है ये मणिपुर से लेकर मुंबई तक निकाली जाने वाली है। आंसर ए हो जाएगा। भारत न्याय यात्रा कांग्रेस का एक जन आंदोलन है जिसे राजनीतिक दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा आयोजित किया जाएगा। भारत जोड़ो यात्रा जो निकाली गई थी उसकी तरह ही भारत न्याय यात्रा को भी राहुल गांधी लीड करेंगे। यह यात्रा 14 जनवरी 2024 को मणिपुर से शुरू होगी और 145 दिन तक पैदल यात्रा के बाद 14 राज्य कवर करते हुए ये मुंबई में समाप्त की जाएगी। तो ये हो गई भारत न्याय यात्रा जो कि पूर्व में मणिपुर से शुरू होगी और पश्चिम में मुंबई में समाप्त की जाएगी। इसके पहले भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से लेकर श्रीनगर तक आयोजित की गई थी। किसके द्वारा निकाली जा रही है? तो ये कांग्रेस पार्टी के द्वारा निकाली जा रही है। देखिए फ्रेंड्स, अब आपके लिए crazy GkTrick की ईयरली Current Affairs की बुक भी अवेलेबल है, जहां पर जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक की सभी Current Affairs आपको अपडेटेड फॉर्म में मिलने वाले हैं। आपको पूरी बुक अपडेटेड फॉर्म में मिलेगी, अपडेटेड वर्जन में मिलेगी। इसके लिए आपको करना क्या है, तो आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप सीधे वहां पर जाकर इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। बुक की हार्ड कॉपी डायरेक्ट आपके घर भेज दी जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबरों पर भी कॉल कर सकते हैं। इस बुक में आपको 36 चैप्टर हैं, 36 टॉपिक हैं। ऑल ओवर टॉपिक के बाद आपको एंड में ऑलमोस्ट 1000 एमसीक्यूज भी Current Affairs के देखने को मिल जाएंगे। तो बिना देर किए आप नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करके इस बुक को इजीली ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर आप सभी के लिए मेगा टेस्ट सीरीज भी प्लान की गई है। चार आपको यहाँ पर फ्री टेस्ट मिलेंगे। 7 जनवरी से ये टेस्ट शुरू होंगे फ्रेंड्स। चार टेस्ट है और हर टेस्ट में आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। शार्प 4 पीएम आपका वन शॉट टेस्ट शुरू होगा और चारों टेस्ट को मिलाकर सभी स्टूडेंट को रैंक दी जाएगी। जो टॉप 100 रैंकर होंगे फ्रेंड्स, उन्हें crazy GkTrick की तरफ से स्पेशल गिफ्ट दिए जाएंगे, काफ़ी एक्साइटिंग गिफ्ट दिए जाएंगे। इस मेगा टेस्ट सीरीज के रिजल्ट का अनाउंसमेंट आपको 31 जनवरी को देखने को मिल जाएगा। तो बिना देर किए आप रूट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, वहां पर आप मेगा टेस्ट सीरीज को इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। चारों टेस्ट आपके लिए फ्री है।
अगर आपको कोई भी डाउट है ईयरली करंट अफेयर बुक को लेकर या फिर मेगा टेस्ट सीरीज को लेकर, तो नीचे दिए गए नंबरों पर आप कॉल कर लीजिए, वहां पर आपके जितने भी डाउट है वो सभी सॉल्व हो जाएंगे। I hope update अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश में दुनिया का सबसे पुराना किला खोजा गया? तो दुनिया का सबसे पुराना, सबसे प्राचीन किला हाल ही में रशिया में खोजा गया। आंसर सी हो जाएगा। देखिए, आर्कियोलॉजिस्ट के एक टीम ने, एक अंतर्राष्ट्रीय दल ने रूस के साइबेरिया में एक किले की खोज की है, जिसे विश्व में अभी तक का सबसे प्राचीन किला माना जा रहा है। यह किला रशिया में खोजा गया। रेडियो कार्बन डेटिंग के माध्यम से पता चला है कि ये जो किला है इसका निर्माण ऑलमोस्ट 8000 साल पहले किया गया था। इस तरह से पूरे वर्ल्ड में अभी तक प्राप्त सभी किलों में ये सबसे पुराना किला है। नाम दिया गया है इसे अमन्या। ये किलेबंद बस्ती है, मतलब एक किले के अंदर पूरी बस्ती निर्मित की गई है जिसके साक्ष्य अभी प्राप्त हुए हैं। इसे अमन्या नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये रशिया के साइबेरिया में अमन्या नदी के किनारे स्थित है। तो विश्व का सबसे पुराना किला जिसे अमन्या नाम दिया गया, हाल ही में रूस के साइबेरिया में खोजा गया। अब यहाँ पर रूस के बारे में आप सभी जानते हैं, ये पूर्वी यूरोप और उत्तरी एशिया में फैला एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल देश है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा देश भी है। इसकी कैपिटल मॉस्को है और व्लादिमीर पुतिन वर्तमान में यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर है। ओके, इसके बाद आइए, हाल ही में उत्तम पाचारणे का निधन हो गया, यह किस कला से संबंधित थे? तो उत्तम पाचारणे जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं फ्रेंड्स, हाल ही में इनका निधन हुआ, जो कि बहुत ही फेमस शिल्पकार या फिर मूर्तिकार थे। यहाँ पर ऑप्शन में शिल्पकार है तो आंसर बी हो जाएगा। प्रसिद्ध मूर्तिकार और ललित कला अकादमी के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर उत्तम पाचारणे का हाल ही में निधन हो गया। क्योंकि ये महाराष्ट्र से संबंधित हैं तो इनका निधन भी मुंबई में हुआ है। मूर्तिकला और शिल्पकला के क्षेत्र में इनके योगदान के कारण इन्हें 1985 में राष्ट्रीय ललित कला पुरस्कार और महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार दिया जा चुका है। इसके अलावा जूनियर राष्ट्रीय पुरस्कार से 1986 में सम्मानित किए गए और इन्हें जीवन गौरव पुरस्कार 2017 में प्रदान किया गया था। उत्तम पाचारणे बहुत ही फेमस शिल्पकार और मूर्तिकार हैं जिनका हाल ही में मुंबई में निधन हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ फाउंडेशन की गवर्निंग बोर्ड के सदस्य के रूप में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो international table tennis federation foundation की गवर्निंग बॉडी का सदस्य हाल ही में वीटा दानी को बनाया गया। आंसर वीटा दानी हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, वीटा दानी की बात करें तो ये स्पोर्ट्स एंटरप्रेन्योर है भारत में, जिन्हें हाल ही में international table tennis federation foundation, जिसे ITTF के नाम से जाना जाता है, इसकी गवर्निंग बोर्ड के सदस्य के रूप में शामिल किया गया। और इस पद पर शामिल होने वाली, इस गवर्निंग बोर्ड के सदस्य के रूप में शामिल होने वाली ये भारत की पहली महिला है। स्पोर्ट्स एंटरप्रेन्योर वीटा दानी एक फाउंडेशन चलाती है दानी फाउंडेशन के नाम से। इसने भारत में टेबल टेनिस खेलों को बढ़ावा देने में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
काफी मेहनत की है इस फाउंडेशन ने टेबल टेनिस को भारत में बढ़ाने के लिए। और इसके अलावा चेन्नईयन फुटबॉल क्लब की ये सह मालिक भी है, जो कि इंडियन सुपर लीग में शामिल एक फुटबॉल क्लब है। तो ऑल ओवर देखें तो स्पोर्ट्स एंटरप्रेन्योर है वीटा दानी, जिन्हें हाल ही में international table tennis federation foundation की गवर्निंग बोर्ड का मेंबर नियुक्त किया गया है और इस फाउंडेशन की गवर्निंग बॉडी का मेंबर बनने वाली यह पहली भारतीय महिला है। अब यहाँ पर इस संस्था की बात करें, इस अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस संस्था की बात करें कि पूरे वर्ल्ड में टेबल टेनिस खेलों का आयोजन करवाने वाली ये सबसे बड़ी संस्था है, जिसके अध्यक्ष वर्तमान में पेट्रा सोर्लिंग है। नेक्स्ट देखिए, चर्चा में रहा कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी सुर्खियों में रहता है, बहुत सालों से ये सुर्खियों में है। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अब सुर्खियों में अभी इसलिए है फ्रेंड्स क्योंकि भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने हाल ही में रूस की यात्रा की थी, जहां पर भारत और रूस के मध्य में तमिलनाडु के कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र की बिजली इकाइयों के निर्माण को लेकर समझौता हुआ है। वैसे इसकी दो यूनिट पहले से काम कर रही है तमिलनाडु में। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये। वैसे तमिलनाडु में इसकी दो यूनिट पहले से ही कार्यरत है। अब यहाँ पर इस संयंत्र में रूस की तकनीकी सहायता से अन्य इकाइयों को भी निर्मित किया जा रहा है। यह परमाणु ऊर्जा संयंत्र तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिले में स्थित है। सबसे पहली बार इसके निर्माण का पहला फेज 2001 में शुरू हुआ था। पहली दो इकाइयां 2013 और 2016 में चालू की गई। मतलब 2013 में पहली इकाई का इनॉग्रेशन किया गया और 2016 में इसकी सेकेंड यूनिट का इनॉग्रेशन किया गया था। अब तमिलनाडु के सहयोग से अन्य इकाइयों का निर्माण किया जाएगा कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र में, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अब इस न्यूक्लियर प्लांट के अलावा अगर हम भारत के अदर न्यूक्लियर प्लांट की बात करें जो कि सुर्खियों में बार-बार आते हैं, एग्जाम में हमें देखने को मिलते हैं, तो इनमें काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र को याद रखिएगा, गुजरात राज्य में स्थित है। रावत भाटा न्यूक्लियर प्लांट राजस्थान में, केगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र कर्नाटक में और नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। क्वेश्चन में कुडनकुलम की बात की गई थी तो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। हाल ही में किस राज्य में तबला दरबार में 1500 लोगों ने एक साथ तबला वादन करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो यह राज्य हो जाएगा मध्य प्रदेश। आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश में एक समारोह का आयोजन किया जा रहा है। कुछ सेशंस पहले हमने डिस्कस किया था तानसेन समारोह। कहां पर आयोजित किया जाता है ये? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। यहीं पर देखिए 1500 लोगों ने एक साथ तबला वादन करके हाल ही में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। कहां पर बना रिकॉर्ड? तो ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर में बना, क्योंकि मध्य प्रदेश का ग्वालियर संगीत नगरी के नाम से जाना जाता है। वैसे ये जो तबला वादन प्रतियोगिता आयोजित की गई थी फ्रेंड्स, ये ग्वालियर के किले के कर्ण महल में आयोजित की गई थी और यह संगीत कार्यक्रम तानसेन समारोह का ही एक हिस्सा था।
तो 1500 लोगों के द्वारा एक साथ तबला बजाकर Guinness book of world record बनाया गया मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। इसीलिए मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव ने अब 25 दिसंबर को तबला दिवस के रूप में राज्य में मनाए जाने की घोषणा की है। तो काफी सारी उपलब्धियां 2023 में मध्य प्रदेश के ग्वालियर के नाम रही, क्योंकि इसी साल 2023 में ग्वालियर शहर को यूनेस्को द्वारा संगीत नगरी का भी दर्जा दिया गया था और अब तबला वादन में Guinness book of world record भी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में ही बनाया गया। इसके बाद आगे चलिए, मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? देखिए यहाँ पर पहले ये जान लेते हैं कि third national conference of chief secretaries का आयोजन कहाँ किया गया। तो इसका आयोजन 2023 में भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया गया, जिसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई। इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन 27 और 28 अक्टूबर को भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया गया। भारत में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के प्रिंसिपल्स को बढ़ावा देना और इसके अलावा राज्य सरकारों के बीच में सहभागिता को विकसित करना इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। इंश्योरिंग इजी ऑफ लिविंग 2023 में इस सम्मेलन की थीम है। नॉर्मली इस समिट में अलग-अलग पांच सब्जेक्ट्स पर चर्चा की गई, जैसे लैंड और एसेट्स, पावर, वाटर, हेल्थ और स्कूल एजुकेशन। इनसे रिलेटेड अलग-अलग जितने भी हर्डल्स हैं, जितनी भी संभावना हैं, इस पर चर्चा की गई है। यहाँ पर यह भी याद रखिएगा कि first national conference of chief secretaries का आयोजन 2022 में धर्मशाला में किया गया था और अब 2023 में third national conference of chief secretaries का आयोजन नई दिल्ली में किया गया, जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड कंपनी ने किस देश के साथ लिथियम के अन्वेषण और विकास के लिए समझौता किया है? तो ये देश है लेटिन अमेरिकी देश अर्जेंटीना। हाल ही में देखिए केंद्र सरकार ने या भारत सरकार के खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड ने लिथियम की खोज के लिए अर्जेंटीना के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। केंद्र सरकार के द्वारा अर्जेंटीना में लिथियम की खदानों की खोज और उसके विकास के लिए आगे आने वाले पांच वर्षों में ऑलमोस्ट 200 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि भारत ने भी वर्ष 2022 में भारत में लिथियम का पता लगाने के लिए ऑस्ट्रेलिया के क्रिटिकल मिनरल्स फैसिलेशन ऑफिस के साथ एक समझौता किया था और इसके तहत भारत में लिथियम की खोज की गई थी। अब इसी तरह का समझौता भारत के मिनरल विदेश इंडिया लिमिटेड ने अर्जेंटीना के साथ किया है। यहाँ पर देखिए लिथियम के बारे में आप सभी जानते हैं, ये एक रासायनिक एलिमेंट है फ्रेंड्स, जिसका सिंबल एल आई है और परमाणु संख्या या एटॉमिक नंबर की बात करें तो ये थ्री है। ऑर्डिनरी कंडीशन में ये पूरे वर्ल्ड में या प्रकृति में पाई जाने वाली सबसे हल्की धातु है और सबसे कम घनत्व वाला ठोस पदार्थ है, जिसकी खोज का श्रेय जोहान अगस्त और ऑर्फ वेटसन को दिया जाता है। नॉर्मली लिथियम आयन रिचार्जेबल बैटरियों में सबसे ज्यादा लिथियम यूज किया जाता है।
हाल ही में संतोष झा को किस देश में भारत का उच्चायुक्त बनाया गया? तो संतोष झा जो कि भारत के एक डिप्लोमेट से फ्रेंड्स, इन्हें हाल ही में श्रीलंका में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया। आंसर श्रीलंका हो जाएगा। पहले श्रीलंका में भारत के उच्चायुक्त के पद पर गोपाल बागले थे, इनके स्थान पर अब संतोष झा की नियुक्ति की गई है और गोपाल बागले को ऑस्ट्रेलिया में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया जाएगा। यहाँ पर स्पेशली संतोष झा की बात करें तो ये भारत के 1993 बैच के आईएफएस अधिकारी हैं, जो कि श्रीलंका में भारत के अगले उच्चायुक्त नियुक्त किए गए। ओके, इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। देश के पहले साइबर सुरक्षा केंद्र की स्थापना कहाँ की गई? तो देश के पहले साइबर सिक्योरिटी सेंटर की स्थापना भारत के चंडीगढ़ में की गई। हाल ही में भारत के होम मिनिस्टर अमित शाह ने चंडीगढ़ में देश के पहले साइबर सिक्योरिटी सेंटर का इनॉग्रेशन किया। चंडीगढ़ में स्थापित यह देश का पहला साइबर सिक्योरिटी सेंटर सेनकॉप्स के नाम से जाना जाएगा। साइबर सुरक्षा के मामले में केंद्र देश के सभी राज्यों को जोड़ेगा और सभी राज्यों में किसी भी व्यक्ति की, किसी भी नागरिक की चेहरे की पहचान करना, उसके डिजिटल हैंडप्रिंट प्राप्त करना या फिर उन्नत फोरेंसिक जांच के लिए इस साइबर सिक्योरिटी सेंटर की स्थापना की गई है। कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत के चंडीगढ़ में। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 28 दिसंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझा। अब आ जाइए फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं। जनवरी से लेकर दिसंबर तक के सभी Current Affairs को यहाँ पर हम वन लाइनर में डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट सीरिया बना है। 18 अप्रैल 2023 को भारत के राज सुब्रमण्यम को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया। 19 अप्रैल 2023 को Wisden cricketer of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर बनी है। 20 अप्रैल 2023 को चुनाव आयोग ने कर्नाटक में पहली बार वोट फ्रॉम होम की शुरुआत की। देश में डिजिटल लेन देन के मामले में बेंगलोर शहर शीर्ष पर रहा। 20 अप्रैल 2023 को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से आशा भोसले को सम्मानित किया गया। आगे आइए, मनरेगा के तहत श्रम दिवस उत्पादन में भारत का राजस्थान राज्य सबसे शीर्ष पर रहा। पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा बहुउद्देश्य इंडोर स्टेडियम शिलोंग में स्थापित किया गया। 21 अप्रैल 2023 को महाराष्ट्र राज्य में सलोखा योजना की शुरुआत की गई और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के क्रियान्वयन में भारत का कर्नाटक राज्य शीर्ष पर रहा है। सभी फैक्ट इंपॉर्टेंट है, सभी वन लाइनर इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझे थे, यहाँ पर उन्हें एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, फोर्ब्स की world highest paid female athlete 2023 की सूची में इगा स्वेतेक पहले स्थान पर रही। आईएनएस इम्फॉल हाल ही में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया, जिसका निर्माण Mazagon dock ship builders limited के द्वारा किया गया। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष प्रमोद अग्रवाल बनाए गए। हाल ही में भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने मेडटेक मित्र पहल को लॉन्च किया। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 को मंजूरी दी गई, जो कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 का स्थान लेगा। वासुदेव देवनानी हाल ही में राजस्थान विधानसभा के नए अध्यक्ष चुने गए। आगे आइए, वीर बाल दिवस हर साल 26 दिसंबर को मनाया जाता है। बिहार राज्य की पुलिस द्वारा mission investigation at the rate 75 days की शुरुआत की गई। वॉटसन एक्स एआई को हाल ही में नासा और आईबीएम के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया। तेलंगाना राज्य ने हाल ही में महालक्ष्मी और राजीव आरोग्य श्री योजना की राज्य में शुरुआत की। ये सभी करंट अफेयर लास्ट डे के सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किस नदी के तट पर की गई थी? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते हैं कि दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने की थी। किस नदी के तट पर की गई, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।